आप एलो स्ट्रूडेंस बैने अपने पिछले वीडियो में इंट्रस्टिंग फैक्स आफ मैथमेटिक्स के पिछले वीडियो में तूमको प्रूव कर के दिखाया था तू प्लस तू इस इक 122 ईजिकल तू 5 और जिनोंने वह वीडियो मिस्सकी आ है प्लीज इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वो वीडियो देखें और उसका लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है ताकि आप सब को वीडियो देखने वालों को mathematical enjoyment फील हो सके जो की aim ही है हमारा ये वीडियो बनाने का और पिछला वीडियो बनाने का तो अब जिन्होंने वीडियो देखा है पिछला जिन्होंने देखा कि 2 प्लस 2 इस इकॉल टू 5 किस तरह मैंने प्रूफ किया था वो हम आगे बढ़ते हैं उसका reason बताते हैं कि क्या है basic idea से शुरू करते हैं हम देखो हम अगर 25 का square root लिखना चाहें तो क्या लिखेंगे 5 लिखेंगे तो इसका क्या मतलब निकालेंगे हम हम इसका मतलब निकालेंगे कि 5 का square 25 होता है इसलिए 25 का square root 5 है लेकिन minus 5 का square भी तो 25 ही होता है तो इसका क्या मतलब हुआ इसका मतलब हुआ कि 25 का square root 5 तो ही साथ ही minus 5 भी हो सकता है इन दोनों में से कोई भी हो सकता है यह 25 minus 5 के square से बना है या 5 के square से बना है हम नहीं जानते इसलिए हमें दोनों options लेके चलना पड़ता है तो जो step जिसमें mistake थी वो क्या था मैंने लिखा था 4 minus 9 by 2 square is equal to 5 minus 9 by 2 square यहां तक यह question बिल्कुल ठीक था मैंने उसके बाद दोनों तरफ square root apply किया था यह भी बिल्कुल ठीक था गलती क्या हुई? गलती यह हुई कि 4 minus 9 by 2 को मैंने 5 minus 9 by 2 के बराबर लिखा क्यों? क्योंकि मैंने दोनों side क्या positive ही लिया देखो 25 का square root 5 लिया यानि कि दोनों तरफ plus का निशान नहीं लगाया minus का नहीं लगाया जबकि तुम calculate करके देखोगे तो 4 minus 9 by 2 minus 1 by 2 है 5 minus 9 by 2 plus 1 by 2 है तो यहाँ पर minus अगर आ जाए तो सब ठीक हो जाएगा है ना? ठीक है? यह क्या बन जाएगा? minus of minus 1 by 2 is equal to 1 by 2 जो कि correct है तो यहाँ गलती थी students और इस तरह है कि कई और interesting facts लेके मैं आता रहूंगा interesting facts of math जो मेरे section मैंने नया बनाया वीडियो का उसमें तो अभी यह मैंने explain कर दिया disaster is explained 2 plus 2 is equal to 5 तो गलत था लेकिन सिरफ इस वज़े से गलत था क्योंकि हमने square root करते वक्त plus minus consider किया ही नहीं अच्छा अगर यहाँ मैं 4 minus 9 by 2 रखूं और equal to यहाँ minus 5 plus और 1 का minus रखता तो ठीक था लेकिन मैंने ऐसा नहीं किया जो की एक trick थी जिसकी वज़े से यह एक अलग result जो की गलत था मैंने prove किया तो students यहाँ पे यह मैंने explain किया है और इस से हमें यह भी समझ में आता है कि जब भी square root करो plus minus लगाओ क्योंकि हमें नहीं पता कि यह square जो बना है number का square root जिसका हम कर रहे हैं वो minus का था के plus का था minus से बना के plus का बना इसलिए हमें यह दोनों ही consider करके चलने हैं और फिर देखना है कि apply क्या होगा जैसे यहाँ पे इधर minus तो इधर plus और इधर minus तो इधर plus तो students यह explain हो गया होगा तुमको समझ में आ गया होगा अब किसी और मज़ेदार fact से किसी और चीज के साथ हम मज़ा करेंगे fun करेंगे calculations का अगले वीडियो में तब तक best of luck, thank you